नमस्कार दोस्तों, मैं एडवोकेट रविंद्र स्वागत करता हूं आपका एक नए सेशन के साथ। और आज हम बात करने वाले हैं, यदि किसी के खिलाफ, आपके खिलाफ, मेरे खिलाफ या किसी अन्य व्यक्ति के खिलाफ यदि पुलिस थाने में FIR दर्ज हो जाती है तो अपने द्वारा किया गया पहला कदम क्या होता है। FIR किसी के खिलाफ भी दर्ज हो सकती है, आपके खिलाफ, मेरे खिलाफ, किसी भी अन्य व्यक्ति के खिलाफ, या फिर FIR किसी के द्वारा भी दर्ज करवाई गई हो। इससे, इसके बारे में विचार करने का अपने को पूर्ण रूप से अधिकार है और इसका सामना करना भी अपने लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बारे में हम जानते हैं और आइए अब हम शुरू करते हैं इसके बारे में जानना। किसी भी व्यक्ति के खिलाफ यदि FIR दर्ज करवाई जाती है तो FIR, पहले ये जानना ज़रूरी है कि FIR क्या है। FIR को बोलते हैं फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, प्रथम सूचना पत्र। किसी भी अपराध के मामले में यह पुलिस थाने में जाकर दर्ज करवाई जाती है। इससे पुलिस अधिकारी को सूचना दी जाती है कि किसी स्थान पर किसी भी प्रकार का अपराध किया गया है या फिर कारित किया गया है, जिससे पुलिस अधिकारी सावधानी के साथ उसको, उसकी जो भी प्रक्रिया होती है उसे नियमित रूप से कर सके। यह इसकी प्रक्रिया किस किस तरीके से होगी ये पुलिस अधिकारी द्वारा आपको बताई जा सकती है, बताई जाती है कि ये एक संज्ञेय अपराध है या फिर असंज्ञेय अपराध है। संज्ञेय अपराध क्या होता है, असंज्ञेय अपराध क्या होता है, इसके बारे में मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लेकर आऊँगा, देखना ना भूलिएगा। तो आइए फिर से लौट आते हैं अपने इसी टॉपिक के साथ। जब भी आपके खिलाफ FIR दर्ज हो जाती है तो आपका पहला कदम यही होता है कि आपके किसी भी, किसी भी मतलब किसी दोस्त को, किसी अपने रिलेटिव को या फिर किसी भी अपने वकील को, जो आपका फैमिली वकील होता है, उसको पुलिस थाने में भेजकर उसके FIR के अंदर जो भी धाराएं जोड़ी जाती है, जो भी धाराएं उसके अंदर जोड़ी जाती है, उनका पता लगाना। क्यों? क्योंकि किसी भी अपराध किस नेचर का है इसका पता उसके अंदर जोड़ी गई उन धाराओं से ही पता किया जा सकता है। यदि किसी अपराध, चलो एक तरह से मान लिया जाए, धाराएं कुछ ऐसी है जिनमें तीन साल से ऊपर का, ऊपर के तीन साल से अधिक के कारावास का दंड दिया जा सकता है, उसे संज्ञेय अपराध कहा जा सकता है। तीन साल से नीचे की सज़ा दी जाती है, तीन साल से कम वो एक असंज्ञेय अपराध की श्रेणी में आता है।
तो आपको ये जानना ज़रूरी है कि उसमें कौन-कौन सी धाराएं जोड़ी गई है। धाराएं जब आपको पता चल जाती है तो उसमें आपको डरने की कोई बात नहीं है कि आपकी गिरफ्तारी की जा सकती है या नहीं की जा सकती। यदि एक तरह से मान भी लिया जाए कि वो अपराध एक तरह से संज्ञेय प्रकृति का है, तो आपको यदि आपने वो अपराध नहीं किया और एक तरह से झूठी खबर है और तो फिर आपको क्या करना चाहिए यदि आपको गिरफ्तारी की आशंका है तो। Arunesh Kumar versus state of Bihar के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट शब्दों में आदेश करते हुए कहा है कि यदि सात साल से कम सजा वाले मामलों में यदि आवश्यकता ना हो तो गिरफ्तारी करना आवश्यक नहीं होगा। और यदि किसी पुलिस अधिकारी द्वारा गिरफ्तारी की जाती है या फिर गिरफ्तारी करना जरूरी है तो उसके कारणों को पुलिस अधिकारी द्वारा केस डायरी में स्पष्ट शब्दों में लिखना जरूरी होता है। इसका, इसका लिखने का कर्तव्य पुलिस अधिकारी को दिया गया है। ये पुलिस अधिकारी अपने कर्तव्य को पूर्ण रूप से निभाएगा, इसमें आपको कोई इंटरफेयर करने की ज़रूरत नहीं होती है। और कारण भी ऐसा हो जिस पर विश्वास किया जा सके, विश्वास करने का कारण होना चाहिए, तभी आप गिरफ्तार कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप एक तरह से बोल सकते हो कि वह यहाँ कहीं भाग जाता, ये कोई विश्वास करने का कारण नहीं है। जैसे कि वो गवाहों को डराता, ये भी विश्वास करने का कारण नहीं है। या फिर कोई भी जिसे हम कुछ भी मान सकते हैं, इस प्रकार के बातों पर न्यायालय विश्वास नहीं करता। विश्वास करने का कारण होना चाहिए। यदि आपको फिर भी लगता है कि आपको पुलिस अधिकारी द्वारा आपकी FIR को नहीं बताया गया या फिर कोई और भी रीज़न हो सकता है, तो आप इसके बारे में अब एक और बात जान लीजिए कि जब भी किसी भी व्यक्ति के खिलाफ FIR दर्ज हो जाती है तो निश्चित समय अंतराल के समय अंतराल के अंदर उस FIR को संबंधित न्यायालय में भेजा जाता है विचारण के लिए किसी मजिस्ट्रेट के पास। मजिस्ट्रेट उस FIR उस FIR का विचारण करता है और उस अपराध को उस उस अपराध का समाधान करता है। ये अपराध किस प्रकृति का है, सही है या गलत है, ये FIR सही करवाई गई है या फिर गलत करवाई गई है, अपराध भी हुआ है या नहीं हुआ है, इसका विचारण मजिस्ट्रेट द्वारा किया जाता है। यदि FIR को पुलिस थाने से न्यायालय में भेजा जाता है तो आप अपने वकील के माध्यम से उसका पता लगा सकते हैं और धाराओं का धाराओं के बारे में पता लगा सकते हैं, क्योंकि आपको न्यायालय से आपके द्वारा की गई FIR की कॉपी प्राप्त हो जाती है।
इसी प्रकार जब आपको FIR की कॉपी प्राप्त हो जाती है और आपको पता चलता है कि मेरा, मेरे ऊपर जो धाराओं का प्रयोग किया गया है, मेरे ऊपर जो धाराएं लगाई गई है, वो धाराएं एक तरह से संज्ञेय अपराध की है, संज्ञेय अपराध की धाराएं मेरे ऊपर लगाई गई है। यह एक अजमानती अपराध है, परंतु फिर भी यदि आपके खिलाफ आपका जो सिविल है वो बिल्कुल क्लियर है, आपके खिलाफ कोई भी FIR दर्ज नहीं हुई है आपके जीवन काल के अंदर, तो सुप्रीम कोर्ट ने जो स्पष्ट आदेश दिया है, जो केस मैंने अभी कुछ टाइम पहले आपको बताया, कुछ समय पहले मैंने आपको बताया, उसी को फॉलो किया जाता है और आपको गिरफ्तारी नहीं किया जाता। ये यदि फिर भी आपको लगता है कि नहीं मुझे तो गिरफ्तार किया ही जाएगा, मुझे लगता है, तो आपके पास एक और, आपको एक और प्रोविज़न का ध्यान रखना है, सीआरपीसी, सीआरपीसी की धारा 438, 438, इसमें सीआरपीसी में बताया गया है कि यदि किसी व्यक्ति को असंज्ञेय, असंज्ञेय अजमानती अपराध के मामले में गिरफ्तार करने की आशंका है तो संबंधित सेशन न्यायालय द्वारा एप्लीकेशन लगाकर आप बेल प्राप्त कर सकते हैं। यदि फिर भी आपको बेल प्राप्त नहीं होती तो आप आपके राज्य के उच्च न्यायालय में, हाई कोर्ट में एप्लीकेशन लगाकर आपको जो न्यायाधीश हैं उनको समझाना होगा कि जो आपके खिलाफ धाराओं का प्रयोग किया गया है वो एक तरह से झूठी है और आपने किसी भी प्रकार का अपराध नहीं किया है। और यदि आपकी बातों पर उनको विश्वास करने का कारण हो तो आपको बेल दी जा सकती है और आप संबंधित थाने में जाकर अपने बेल को ले सकते हैं बिना गिरफ्तारी के। इसी प्रकार अब जिस तरह मैं आपको बता रहा हूँ इस FIR के बारे में, FIR की आपको पूर्णतः जानकारी हो चुकी होगी। मैंने आपको एक स्पष्ट शब्दों में सरल भाषा में समझाने का प्रयास किया गया है, लेकिन आपको साथ ही साथ इस बात का भी ध्यान अवश्य रखना है कि जिस तरह बलात्कार संबंधी मामले होते हैं, बलात्कार संबंधी जो भी मामले होते हैं, इनमें ये एक संज्ञेय और घिनौने अपराध है समाज के प्रति। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट शब्दों में कहा है कि ऐसे मामलों की प्रक्रिया जल्द से जल्द शुरू की जाए और इस केस को जल्द से जल्द समाप्त किया जाए। क्यों? क्योंकि जिसके साथ भी बलात्कार जैसा ऐसा घिनौना अपराध किया जा सकता है, उसको इस केस को समाप्त कर उसे वापस समाज में मिलाने के लिए जल्द से जल्द कानून प्रयास करता है कि जो भी अपराध हुआ है उसकी सज़ा अपराधी को, ऑफेंडर को देकर जिसके साथ अपराध किया गया उसे समाज में मिलाने का पूर्ण रूप से प्रयास किया जाता है। इस वजह से इस बलात्कार संबंधी मामले में इतनी शक्ति के साथ पेश किया जाता, पेश होना पड़ता है। क्यों? क्योंकि ये एक समाज के प्रति एक घिनौना अपराध है और इस अपराध में, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, इस अपराध में सुप्रीम कोर्ट ने बताया है कि जल्द से जल्द गिरफ्तारी, गिरफ्तार करने का आदेश दिया जा सकता है। तो ये बात अलग है कि आपके खिलाफ यदि बलात्कार संबंधी अपराध होता है या फिर बलात्कार संबंधी FIR होती है तो उसमें आपको गिरफ्तार भी किया जा सकता है। और शायद फिर आपकी जो धारा मैंने आपको बताई, सीआरपीसी की जो धारा है, शायद ये भी आपके काम ना आए। तो <clears throat> अब मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ। मैं एडवोकेट रविंद्र, और साथ के साथ मैं आपको बता दूँ, जिस तरह मैंने आपको बलात्कार संबंधी इस टॉपिक के बारे में बताया, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि एक बलात्कार संबंधी इस टॉपिक के ऊपर मैं एक जल्दी एक वीडियो लेकर आ आने की कोशिश करूँगा, जिसमें आपको बताऊंगा कि आपके खिलाफ यदि बलात्कार के मामले में कोई भी झूठी FIR दर्ज हो जाती है तो आपको क्या करना है, उसका सामना किस तरह करना है। क्यों? क्योंकि कई बार ऐसा हो जाता है आपने कोई अपराध नहीं किया पर फिर भी आपके पास आपकी बेगुनाही का कोई सबूत नहीं होता। आप उसके शिकंजे में इस तरह फंस जाते हैं कि आप अपनी बेगुनाही, बेगुनाह होने पर भी अपनी बेगुनाही, बेगुनाही को साबित नहीं कर सकते। ठीक है, अब मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।